श्री रघुवीर भक्त हितकारी, सुन लीजिए प्रभु अर्ज हमारी। निस दिन ध्यान धरे जो कोई, तासम भक्त और ना ही होई। भगवान श्री राम पर 200 शब्दों का निबंध। भगवान श्री राम जो हिंदुओं के देवता माने जाते हैं और जिनका जन्म अयोध्या के महाराजा दशरथ जी के यहाँ हुआ था। भगवान श्री राम को आज भी हिंदू धर्म के लोग बड़ी श्रद्धा से पूजते हैं। भगवान श्री राम के द्वारा किए गए सभी कार्य प्रशंसनीय हैं। राम ने रावण का वध करके श्रीलंका नगरी को राक्षस मुक्त कराया था। जब भगवान श्री राम का जन्म अयोध्या नगरी में हुआ तो नगरी में खुशी की लहर दौड़ आई। भगवान श्री राम के पिताजी का नाम दशरथ जी और माताजी का नाम कौशल्या जी था। जब भगवान श्री राम को राजपाट सौंपने का समय आया तब रानी कैकेयी के कहने पर राजा दशरथ ने उन्हें 14 साल का वनवास दे दिया। 14 वर्ष पूरे होने के पश्चात भगवान श्री राम ने अयोध्या का राजपाट संभाला। इन्हीं 14 वर्ष के वनवास के दौरान माता सीता का रावण ने हरण किया और उसके पश्चात भगवान श्री राम ने रावण का वध करके उसे मार गिराया था। भगवान श्री राम की रामायण कथा आज के समय में टीवी सीरियल में एपिसोड के रूप में बताई जा रही है। राम जी का चरित्र। राम बचपन से ही दयालु और स्नेही स्वभाव के थे। उनके अंदर मनोरम शिष्टाचार की भावना कूट कूट के भरी हुई थी। राम जी अत्यंत ही सरल स्वभाव वाले महापुरुष थे। इनके बारे में एक प्रचलित वाक्य मर्यादा पुरुषोत्तम राम है। राम जी अपने भाइयों से अत्यंत प्रेम से रहते थे। देवता के रूप में श्री राम। भगवान श्री राम एक आदर्श पुत्र, आदर्श पति और एक आदर्श राजा थे। इसीलिए जनता की नज़रों में इन्हें देवता का दर्जा दिया गया। हिंदुओं के मान्यता के अनुसार राम त्रेता युग में रहते थे। इसी के साथ हमारा निबंध यहीं समाप्त होता है।